हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Shubh Academy में। रेलवे एवं एसएससी एग्जाम्स की अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें Shubh Academy को एंड वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए प्रेस द बेल आइकन।
दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं तेईस मार्च से उनतीस मार्च तक के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस, जो कि आने वाले बैंक, railway and एसएससी exams के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। दोस्तों, सबसे पहले हम मार्च फोर्थ वीक के इम्पोर्टेंट डेज को डिस्कस कर लेते हैं। तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट डे है चौबीस मार्च को विश्व क्षय रोग टीबी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट डे है सत्ताईस मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड थिएटर डे चौबीस मार्च को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत का पहला राज्य जिसने कोरोना से बचने के लिए पूर्ण लॉकडाउन घोषित किया। ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Rajasthan. Question number second है, ज्वालामुखी की सातों समिट्स को कंप्लीट करके लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करवाने वाले पहले भारतीय कौन बने? ऑप्शन ए है भूपेश, ऑप्शन बी है विपिन सिंह, ऑप्शन सी है सत्यरूप सिद्धांता, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Satyarup Siddhanta. Question number third है, संयुक्त राष्ट्र के लिए सतत विकास समाधान network, sustainable development solution network for United Nation के द्वारा जारी की गई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में भारत की रैंकिंग क्या रही? सो दोस्तों, सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क के द्वारा जो सूची जारी की गई उसमें भारत की रैंकिंग 144 रही और वहीं 66 रैंकिंग पाकिस्तान की न रही और 92 रैंकिंग नेपाल की रही। सो वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग में भारत की रैंकिंग 144 थी। क्वेश्चन नंबर फोर है, मार्च 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय नौरच दिवस मनाया गया। नौरच दिवस किस समुदाय द्वारा मनाया जाता है? ऑप्शन ए है जैन, ऑप्शन बी है पारसी, ऑप्शन सी है सिख, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Parsi. Question number five है, पी के बनर्जी का हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित थे? ऑप्शन ए है हॉकी, ऑप्शन बी है कबड्डी, ऑप्शन सी है फुटबॉल, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फुटबॉल, ये फुटबॉल से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसने चौथी बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? ऑप्शन ए है अशोक गहलोत, ऑप्शन बी है नवीन पटनायक, ऑप्शन सी है कमलनाथ, ऑप्शन डी है शिवराज सिंह चौहान। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option D Shivraj Singh Chouhan. Question number seven है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आयुष्मान भारत मिशन के तहत कितने आयुष स्वास्थ्य स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र को मंजूरी दी है? ऑप्शन ए है दस हज़ार, ऑप्शन बी है साढ़े बारह हज़ार, ऑप्शन सी है बीस हज़ार, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी साढ़े बारह हज़ार। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से किस भारतीय महिला एम्पायर का नाम आईसीसी विकास एम्पायर के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में रखा गया? ऑप्शन ए है जनानी, ऑप्शन बी है वृंदा राठी, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों। दोस्तों यहाँ पे जलाली नारायण नहीं आएगा, जनानी नारायण आ जाएगा, वो थोड़ा टाइपिंग का मिस्टेक हुआ था, सॉरी।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित क्षेत्र में सैंतीस केंद्रीय कानूनों को लागू करने का आदेश दिया? ऑप्शन ए है पौंडीचेरी, ऑप्शन बी है लद्दाख, ऑप्शन सी है Jammu and Kashmir, option D है दिल्ली। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में केंद्र सरकार ने सैंतीस केंद्रीय कानून को लगाने का आदेश दिया। क्वेश्चन नंबर टेन है, जुलाई 2020 में हाइपरलूप पॉड कंपटीशन की मेजबानी कौन सी संस्था करेगी? ऑप्शन ए है आईआईटी दिल्ली, ऑप्शन बी है आईआईटी मुंबई, ऑप्शन सी है आईआईटी मद्रास, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option C IIT Madras. IIT Madras इस बार हाइपरलूप पॉड कंपटीशन की मेजबानी करने वाला है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, प्रधानमंत्री द्वारा कितने दिनों का लॉकडाउन की घोषणा की गई? ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है आठ, ऑप्शन सी है पंद्रह, ऑप्शन डी है इक्कीस। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इक्कीस दिन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हाल ही में हंटा वायरस किस देश में खबरों में था? ऑप्शन ए है इटली, ऑप्शन बी है भारत, ऑप्शन सी है चीन, ऑप्शन डी है अमेरिका। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किस संस्था ने एक इलेक्ट्रॉनिक योद्धा मॉडल डेवलप किया है जो आर्म्ड फोर्सेस के अनियंत्रित ड्रोन को ट्रैक करने में मदद करेगा? ऑप्शन ए है आईआईटी दिल्ली, ऑप्शन बी है आईआईटी मद्रास, ऑप्शन सी है आईआईटी बॉम्बे, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option B IIT Madras. Question number fourteen है, निम्नलिखित में से किस फर्म ने कोरोना को ठीक करने के लिए टीका विकसित किया? ऑप्शन ए है मॉडर्ना, ऑप्शन बी है आईसीएमआर, ऑप्शन सी है बायोकॉइन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option A Moderna. Question number fifteen है, रक्षा उद्योग के आधुनिकीकरण के लिए सरकार द्वारा कौन सी पहल शुरू की गई? ऑप्शन ए है आईमैक्स, ऑप्शन बी है आईडेक्स, ऑप्शन सी है इनोवेशन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option B iDEX. Question number sixteen है, 2020 टोक्यो ओलंपिक से हटने वाला पहला देश कौन सा बना? दोस्तों इसका ऑप्शन है ब्राज़ील, ऑप्शन बी है नीदरलैंड, ऑप्शन सी है कनाडा, ऑप्शन डी है भारत। सो दोस्तों, कनाडा ने टोक्यो 2020 से अपने आप को हटा लिया है due to the corona virus pandemic disease. तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भगत सिंह सुखदेव राजगुरु के साहस एवं वीरता के उपलक्ष्य में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है आठ मार्च, ऑप्शन बी है एटीन मार्च, ऑप्शन सी है ट्वेंटी फाइव मार्च, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मार्च को भगत सिंह सुखदेव राजगुरु के साहस एवं वीरता के उपलक्ष्य में शहीद दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, भारत व फ्रांस कहाँ पर जॉइंट पेट्रोलिंग का संचालन करेंगे? ऑप्शन ए है रीयूनियन द्वीप, ऑप्शन बी है मेडागास्कर, ऑप्शन सी है मॉरिशस, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रीयूनियन द्वीप। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वर्ल्ड एनर्जी स्टैटिस्टिक्स के द्वारा जारी की गई सूची में 2019 में बिजली उत्पादन में भारत की रैंकिंग क्या रही? वर्ल्ड एनर्जी स्टैटिस्टिक्स ने जो एक लिस्ट दी थी उसमें इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन में भारत की रैंकिंग क्या रही? ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी है चार, ऑप्शन डी है ग्यारह। सो दोस्तों, भारत की रैंक रही है ऑप्शन बी तीन। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन। क्वेश्चन नंबर बीस है, हाल ही में सरकार ने किस समुदाय के कल्याण के लिए नया पंद्रह सूत्री कार्यक्रम लॉन्च किया? ऑप्शन ए है माइनॉरिटीज, ऑप्शन बी है आदिवासी, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है माइनॉरिटीज। दोस्तों, माइनॉरिटीज में कौन-कौन से समुदाय आ, आते हैं? पहला मुस्लिम, दूसरा सिख, तीसरा क्रिश्चियन, चौथा बुद्धिस्ट, पांचवा जैन एंड छठवां पारसी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हाल ही में सीमा सड़क संगठन ने किस नदी के ऊपर 360 फीट लंबा वैली सस्पेंशन ब्रिज का निर्माण किया? ऑप्शन ए है गंगा, ऑप्शन बी है तीस्ता, ऑप्शन सी है यमुना, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीस्ता नदी। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कोविड नाइन्टीन के लिए स्वदेशी रूप से विकसित की गई परीक्षण किट को किसने बनाया? ऑप्शन ए है एम्स, ऑप्शन बी है आईसीएमआर, ऑप्शन सी है my lab discovery, option D है डीआरडीओ। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option C my lab discovery. प्रश्न तेईस, ओलंपिक 2020 जो टोक्यो में आयोजित होने वाला था उसे किस वर्ष के लिए स्थगित कर दिया गया है? ऑप्शन ए है 2021, ऑप्शन बी है 2022, ऑप्शन सी है 2023, ऑप्शन डी है 2024। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2021। दोस्तों यह ओलंपिक के हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है जब ओलंपिक को स्थगित कर दिया गया है, जबकि ओलंपिक अब तक तीन बार रद्द हो चुका है। रद्द और स्थगित में डिफरेंस है, ठीक है। तो ओलंपिक अब तक अपनी हिस्ट्री में तीन बार रद्द हो चुका है, जबकि पहली बार स्थगित हुआ है। क्वेश्चन नंबर चौबीस से पारंपरिक नववर्ष त्यौहार को किस संवत की शुरुआत होती है? ऑप्शन ए है विक्रम, ऑप्शन बी है शका, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Vikram Samvat. Question number पच्चीस है, हाल ही में 7.5 तीव्रता का भूकंप किस देश में आया था? ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन बी है पाकिस्तान, ऑप्शन सी है भारत, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रूस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सरकार ने राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन के अंतर्गत किस समय तक तीन और सुपर कंप्यूटर स्थापित करने का निर्णय लिया? ऑप्शन ए है अप्रैल 2020, ऑप्शन बी है दिसंबर 2020, ऑप्शन सी है अप्रैल 2021, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अप्रैल 2020 तक सरकार ने तीन और सुपर कंप्यूटर को स्थापित करने का निर्णय लिया। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एकेडमी ऑफ साइंस के द्वारा दिए जाने वाला एबेल पुरस्कार 2020 किसको मिला? ऑप्शन ए है हिलेल फ्रिस्टेनबर्ग, ऑप्शन बी है
ग्रेगरी मर्ग्युलस, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों को जो है अवार्ड मिला है। और दोस्तों यह अवार्ड मैथमेटिक्स में दिया जाता है और ये जो एकेडमी ऑफ साइंस है वह नॉर्वे में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 28 है, भारत का पहला कोविड नाइन्टीन समर्पित अस्पताल किस कंपनी द्वारा स्थापित किया गया? ऑप्शन ए है रिलायंस, ऑप्शन बी है टाटा, ऑप्शन सी है महिंद्रा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों रिलायंस ने कोविड नाइन्टीन के लिए एक समर्पित इस अस्पताल मुंबई में बनाया। क्वेश्चन नंबर 29 है, हाल ही में खेल मंत्री किरण रिजिजू ने ओलंपिक में किस खेल को शामिल करने का आग्रह किया? ऑप्शन ए है कबड्डी, ऑप्शन बी है फुटबॉल, ऑप्शन सी है हॉकी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option A kabaddi. Question number 30 है, हाल ही में केंद्र सरकार ने लॉकडाउन में गरीबों की मदद के लिए कितनी वित्तीय सहायता की घोषणा की? ऑप्शन ए है 1.5 लाख करोड़, ऑप्शन बी है 1.7 लाख करोड़, ऑप्शन सी है 2.0 लाख करोड़, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1.7 लाख करोड़। क्वेश्चन नंबर 31 है, किस ई कॉमर्स कंपनियों ने कोरोना वायरस की वजह से अपनी सेवाओं को भारत में बंद कर दिया? ऑप्शन ए है फ्लिपकार्ट, ऑप्शन बी है अमेजॉन, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फ्लिपकार्ट और अमेजॉन ने अपनी सर्विसेज को भारत में बंद कर दिया due to the corona virus. Question number 32 है, हिमालय की तुलना में सिक्किम के कौन से ग्लेशियर तेजी से नष्ट हो रहे हैं? ऑप्शन ए है जेमू ग्लेशियर, ऑप्शन बी है बाल्टेरू ग्लेशियर, ऑप्शन सी है पिंडारी ग्लेशियर, ऑप्शन डी है गंगोत्री ग्लेशियर। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जेमू ग्लेशियर, जो कि काराकोरम पहाड़ी पर स्थित है। और दोस्तों बाल्टेरू ग्लेशियर भी काराकोरम पहाड़ी पर स्थित है। और दोस्तों ऑप्शन डी गंगोत्री उत्तराखंड में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, national centre for disease control ने कोविड नाइन्टीन को भारत के किस बायोसेफ्टी लेवल के अंतर्गत रखा है? ऑप्शन ए है B S L one, option B है B S L two, option C है B S L three, option D है बी एस एल फोर। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option D B S L four. Biosafety levels के अंतर्गत कोविड नाइन्टीन डिसीज को बी एस एल फोर के अंतर्गत रखा गया है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कितने प्रतिशत तक रेपो रेट को कम किया? ऑप्शन ए है five point five percent, option B है four point zero percent, option C है four point four percent, option D है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों रेपो रेट को आरबीआई ने फोर पॉइंट फोर परसेंट तक कम किया। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, वॉलमार्ट इंडिया के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन ए है समीर अग्रवाल, ऑप्शन बी है विनीत बंसल, ऑप्शन सी है भावेश अग्रवाल, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए समीर अग्रवाल को वॉलमार्ट इंडिया के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, फीफा के कोविड नाइन्टीन अभियान के लिए किस भारतीय फुटबॉलर का नाम चुना गया है? ऑप्शन ए है सुनील छेत्री, ऑप्शन बी है पीके बनर्जी, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों सुनील छेत्री को फीफा के कोविड नाइन्टीन अभियान के लिए चुना गया है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, अब्दुल लतीफ़ का निधन हो गया है, वह किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है क्रिकेट, ऑप्शन बी है फुटबॉल, ऑप्शन सी है हॉकी, ऑप्शन डी है टेबल टेनिस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फुटबॉल, ये फुटबॉल से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, संयुक्त राष्ट्र के अनुसार कोरोना वायरस की वजह से कितनी नौकरियां जाएंगी? ऑप्शन ए है टेन मिलियन, ऑप्शन बी है फिफ्टीन मिलियन, ऑप्शन सी है ट्वेंटी मिलियन, ऑप्शन डी है पच्चीस मिलियन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पच्चीस मिलियन नौकरियां जाएंगी।
क्वेश्चन नंबर उनचालीस से मोडीज ने भारत की जीडीपी को कितने परसेंट तक घटाया? ऑप्शन ए है दो परसेंट, ऑप्शन बी है two point five percent, option C है तीन परसेंट, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों, मोडीज एक एजेंसी है, इकोनॉमिस्ट एजेंसी है, जो कि सभी देशों की जीडीपी को को कैलकुलेट करती है। सो मोडीज ने भारत की जीडीपी को 2.5 परसेंट तक घटाया। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2.5। क्वेश्चन नंबर चालीस है, हाल ही में सरकार ने संक्रमित कोरोना रोगियों पर होम क्वारंटाइन सील लगाने के लिए किस इंक की उपयोग की अनुमति सरकार से मांगी? ऑप्शन ए है एक्वास इंक, ऑप्शन बी है लेटस इंक, ऑप्शन सी है इलेक्शन इंक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option C election ink. Election ink का यूज़ होम क्वारंटाइन पेशेंट्स पर लगाने के लिए किया जाएगा। और दोस्तों, इलेक्शन इंक सिल्वर नाइट्रेट से बनी हुई होती है तथा इसका निर्माण पूरे भारत में एक ही जगह पर किया जाता है, जो कि मैसूरी में होता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, कोरोना वायरस के लिए एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला पहला देश कौन बना? ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है इटली, ऑप्शन डी है चीन। सो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Bharat. Bharat corona virus के लिए एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला पहला देश बना। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, किस देश ने सैन्य संचार के लिए हाई फ्रिक्वेंसी की सैटेलाइट लॉन्च की? ऑप्शन ए है अमेरिका, ऑप्शन बी है रूस, ऑप्शन सी है चीन, ऑप्शन डी है फ्रांस। सो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमेरिका ने हाई फ्रिक्वेंसी की सैटेलाइट लॉन्च। क्वेश्चन नंबर तिरतालीस है, किस अंतरराष्ट्रीय संस्था ने कोरोना से लड़ने के लिए अर्थव्यवस्था में फाइव ट्रिलियन डॉलर लगाने का फैसला किया है? ऑप्शन ए है सार्क, ऑप्शन बी है जी ट्वेंटी, ऑप्शन सी है आईएमएफ, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा जी ट्वेंटी ने फाइव ट्रिलियन डॉलर लगाने का फैसला किया है।
क्वेश्चन नंबर चालीस है, वह कौन से सरकार के पहले प्रमुख हैं जिन्हें कोरोना होने की पुष्टि हुई है? ऑप्शन ए है बोरिस जॉनसन, ऑप्शन बी है नरेंद्र मोदी, ऑप्शन सी है व्लादिमीर पुतिन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए बोरिस जॉनसन को कोरोना वायरस होने की पुष्टि हुई है। यह इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रेलवे में तकनीकी सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया? Option A France, option B है जर्मनी, ऑप्शन सी है अमेरिका, ऑप्शन डी है जापान। सो दोस्तों भारत ने रेलवे में टेक्निकल सपोर्ट के लिए जर्मनी के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Germany. Question number छियालीस है, किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने नए कस्टमर्स के लिए स्पेशल आपातकालीन लोन की घोषणा की है? ऑप्शन ए है State Bank of India, option B है Punjab National Bank, option C है इंडियन बैंक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इंडियन बैंक ने आपातकालीन लोन की घोषणा की है और इंडियन बैंक की स्थापना सन 1907 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, हाल ही में भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ प्रत्यारोपण संधि समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है जापान, ऑप्शन सी है बेल्जियम, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बेल्जियम के साथ भारत ने समझौते पर हस्ताक्षर किए। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, विश्व शहरों का शिखर सम्मेलन 2020 किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन ए है सिंगापुर, ऑप्शन बी है मनीला, ऑप्शन सी है दुबई, ऑप्शन डी है न्यू दिल्ली। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिंगापुर। सिंगापुर में विश्व शहरों का शिखर सम्मेलन 2020 आयोजित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 है, 25 मार्च को गुड़ी पड़वा के रूप में त्यौहार कहाँ पर मनाया जाता है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी है पंजाब। सो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र में 25 मार्च को गुड़ी पड़वा के रूप में त्यौहार मनाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, अर्थ आवर डे किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए है अट्ठाईस मार्च, ऑप्शन बी है उनतीस मार्च, ऑप्शन सी है तीस मार्च, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सो दोस्तों अर्थ अर्थ आवर डे प्रत्येक वर्ष मार्च के आखिरी सप्ताह के शनिवार को मनाया जाता है। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस मार्च। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको like and subscribe and share ज़रूर कीजिएगा। Thank you.